दुनिया में ठोकरे उनी को लगती हैं, जो चलते हैं, जो पाओं तोड़कर बैट जाते हैं, उन्हें कभी ठोकर नहीं लगती, गिरते वहीं हैं, जो दोडेंगे, काटे उनी के तलवों को चुपते हैं, जो दोडते हैं. इनसान नसीहतों से नहीं सीखता, खुद्बों से नहीं परवान चड़ता, दूसरों के तजरुबों से भी नहीं सीखता, इनसान जिन्दगी में तब परवान चड़ता है, जब उसके दिल का कोई हिस्सा, दुख, दर्द की तकलीफ से कट जाता है, और अपनों के मायूस कर देने वाले रवीए उसकी कमर जुका देते हैं, इनसान बड़ा तब बनता है, जब जिन्दगी उसे उसकी जड़ों से उखाड़ कर फेक देती हैं, हकीकत सिर्फ इतनी है कि सबसे खूबसूरत वो चहरा है, जिसे मुश्किल में आवाज देना आसान लगें, बागी ये बेकत, जील आखें, गोरी रंगत, सब बेमाना हैं, शायस्तिगी सिर्फ मेज पर चटनी ना गिराने ही को नहीं, बलकि इसको भी कहते हैं कि कोई दूसरा गिरा दे, तो उस पर ध्यान न दिया जाए, आप जितने ज़्यादा पाकीजा होंगे, उतने ही बच्चे, जानवर परिंदे, दरख्त और चंद इनसान आपसे महबबत करेंगे, जिन्दगी में जो लम्हें मौजूद हैं, उनसे लुद्फ उठाएं, क्योंकि हर गुजरता लम्हा, गुजरे हुए वक्तों की यादों में तबदिल होता जा रहा है, जिन्दगी में कुछ लोग ऐसे होते ह जो हमेशा अच्छी बाते करते हैं, उनसे जब भी बात हो, इनसान सकून महसूस करता है, जैसे कोई बोज हलका हो गया हो, बहुत अलग होते हैं ऐसे लोग, जो अपनी चंद बातों से दूसरों को बहुत खुशी देते हैं, वो रूब हमें सिखाता है कि रुखसत होना ला लोगों से जुदा हो जाएंगे, जिनसे हमें महभबत हैं, लोग गलत कहते हैं, कि महभबत का उलट नफरत होती है, महभबत का उलट फर्क ना पढ़ना होता है, एक दूसरे के लिए बेमाना हो जाना, अरब कहा करते थे, अपना दिल मुझे थमा दो, मुलाकात जब मर्ज कर लेना, यानि तालुक में दिल का खुलूस एथिपार रखता है, ज़्यादा मुलाकाते नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि आप कितनी खूबसूरत बाते करते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा बोलते हैं, तो आप बेवकुफी की बाते ही करेंगे, सबसे अच ज़्यादा नहीं बलके इजज़त का जजबा है, कुछ लोग आपकी जबान से अदा किये गए लवज भी नहीं समझ पाएंगे, और कुछ को समझाने के लिए लवजों की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, एक अच्छा तालुक रहा तुम से, एक अच्छी याद हो तुम जिन आखों ने देखे हो तेरे खाब हमेशा, उन आखों को यो रुलाया नहीं करते, हर शक्स के दामन में सहारा नहीं होता, हर शक्स को यो छोड़ कर जाया नहीं करते, कभी कभी जाने वाले इतनी जगा आपके दिल में घेरे होते हैं, कि मुद्दतो ये खला नहीं इन्सान का कहानी के साथ गहरा तालुक है छोटा होता है तो कहानी सुनता है बड़ा होता है तो कहानी सुनाता है और फिर एक दिन खुद कहानी बन जाता है अकेले रहना अच्छा लगता है अकेले रहने का मतलब तन्हा होना नहीं होता बलके इसका मतलब ये है कि आपके जहन पर मौशरे का असर नहीं होता ना उसकी गंदगियां आपके जहन को गंदा करती है तंज वो तीर है जो शहद में भी भिको कर मारा जाए तब भी उसकी कड़वाट और चुबहन कम नहीं होती जिन्दगी की कहानी दो तरह की होती है एक वो जो वक्त लिखता है हम जीते हैं और एक वो जो हम लिखते हैं और जीते हैं और जो खुद नहीं लिखते हैं उनकी कहानी वक्त लिखता है किसी एक चीज़ के ना मिलने पर जिन्दिगी में मौजूद हर निमत से दिल उट जाना बहुत बड़ी नाशुक्री है काम्याब लोग अपने मकसद को नजर के सामने रखते हैं रुकावटों को नहीं आपका तालुक आपकी काम्याबी का एक तुकड़ा है मौत को याद रखना नफस की तमाम बिमारियों का इडाज है तकलीफे, महबबते और आदते कभी पुराने नहीं होती चीजों की तादाद में कमी हो जाना चाहिए लेकिन उनकी खुबियों में नहीं उदास दिल की उदास बाते समझने वाला कोई तो होता इन्सान की जबान उसका आदा हुस्ण होता है लेहाज आपनी बातों को अच्छा करो जिन्दगी में उस इन्सान को कभी मत खोना जो तुम पर घुसा होकर फिर खुद तुम्हारे पास आ जाए जिन्दगी वैसे भी गुजर जाएगी क्यों ना जिन्दगी को हसकर बुजारा जाए इतना हसें कि देखने वाला भी हस पड़े दुनिया जहीन लोगों को तनहा कर देती है तकब्र करने वाले उलमा ना बनो तुम्हारी जहालत तुम्हारे इल्म से आगे निकल जाए फकीर को सदका दे कर एहसान ना जदला बलके उसके कुबूल करने का खुद एहसान मन हो परदा बोशी अल्ला आगी बहुत बड़ी सिफत है सारी मखलूग के सारे गुनाहों को देखता है परदा बोशी फरमाता है रुस्वा नहीं करता और कुछ हो ना हो तेरी नियत अच्छी हो यहर चीज़ का दारुमदार नियत ही पर मौकूफ है अल्या ताला ने फरमाया मुझसे मांग मैं दूँगा दूआ कर मैं कुबूल करूँगा यानि अल्या कभी वादा खिलाफी नहीं करता हुजूर अक्दस अल्याहिए वस्वा ने फरमाया तक्दीर को कोई चीज़ बदल नहीं सकती मगर दूआ ऐ मौला तेरे हुक्म और इरादे ही के तहर जमीन और आस्मान की हर चीज़ नकल और हरकत कर रही है हम या तो माजी के मुहाफिज बनते हैं या फिर मुस्तक्बिल के मैमार जहनी तरकी के लिए जरूरी है कि इल्म की तारीख पड़ी जाए और तारीख का इल्म हासिल किया जाए ऐ मौला दीन तेरा दुनिया तेरी मुल्क तेरा हम तेरे और तू हमारा बन्दा जो काम करना चाहता है कर नहीं सकता फिर वो आजिज नहीं तो क्या है अगर हम इल्म के रास्ते पर चलना चाहते हैं अल्ला का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं तो हमें इस मामले में इंतिहाई एहतियात रखनी होगी हमारी जबान से निकलने वाले किसी लफसे किसी की बेईज़ती ना हो वोसे के वक्त परदाश का एक लम्हा तुम्हे हर बाल शर्मिंदा होने से बचा सकता है अपने आपको हकी की महभबत की अजीब कशिश की खामोशी में खीचो ये तुम को गुमराह नहीं करेगी सिर्फ वो खुबसूरती मस्तकिल है जो दिल की होती है अपने सामने आने वाले कहानिया उनसे खुश ना हो अपनी अपनी कहानी का परदा उतारो तुम पंक लेकर पैदा हुए हो फिर जिन्देगी में रेंगने को क्यों पसंद करते हो हर आने वाले के लिए शुकर गुजार रहो क्योंके हर एक हमारे पास उस दुनिया के पार से भेजा गया है जिस तरह बड़ी बड़ी सच्चाईया नहायत सादा होती है इसी तरह बड़े बड़े आदमी भी नहायत सादा होते है वक्त क्योंके बहुत बेशकीमत चीज़ है इसे सबसे बेशकीमत चीज़ पर ही खर्च करो वरना नुकसान के सिवा कुछ हासिल ना होगा सबसे बड़ा और बहतर काम वो है जो इल्म को इस्तिमाल करते हुए किया जाए दोस्त वो है जो मसीबत में हमारे साथ खड़ा हो जाए ना के हमें मसीबत में खड़ा करते जो हमारी बुराई पर चुप रहकर हमारी अच्छी बाते दुनिया तक पहुँचाए अल्ला को पहचानने के लिए पहचान वाले को कुबूल करना जरूरी है बहस के दौरान पुर सुकून रहे क्योंके लहजे की सखती गलती को एब और सचाई को बदखलाकी बना देती है खेर और शर दोनों फितने है और बिला शुबा खेर का फितना शर के फितने से बड़ा होता है दोस्त और सितारे एक जैसे होते है चाहे कितने ही लंबे फासलों पर हो उनकी रोशनी आप तक पहुच्चती रहती है एक लिबास ऐसा है जो दुनिया के हर खिते के इनसान पर जच्चता है और वो मुस्कुराहट है आदाब और अखलाक नया और जदीद लिबास है याद रखें कि फना के बाद ही असल जिन्दगी है दाना को जमीन में दफ़न करता है तब ही तो दरخت की नमो होती है मिटी से मिटी तक के सफर के दर्मीयान जो वक्त है वो मौलत है इसे ही जिन्दगी भी कहते है आदा को पाने के तीन तरीके है इरादा, इल्म, महब्बत इन में महफूस तरीन रास्ता महब्बत का है अल्ला आसे प्यार पाल ले वो आपको मिल जाएगा कुरान की हकी की तालीम और मुसल्मानों के अमल में बहुत बड़ा फर्क वाके हो चुका है कुरान जिस रास्ते का तायून करता है और मुसल्मान जिस रास्ते पर चल रहा है ये दोनों दो ऐसी लकीरे हैं जो आपस में नहीं मिल दी जिस तरह सितारे और जमीन गर्दिश में है काइनात का एक एक जर्रा फर्कत में है इनसान जिसके लिए ये सारी काइनात पैदा की गई है वो भी हर लम्हा और हर आन जजबात और एहसासात की दुनिया में रदो बदल हो रहा है उस्ताद पौदा है और शागिर्द उसका फन अच्छी और बुरी बू आसमानों पर पहुँशती है हमारी तकब्र की बू, उस्ते की बू, लालच की बू, प्यास की बू की तरह सांस के साथ होने की वज़ा से पहचान ली जाती है अगर तो इनकार करेगा तो ये बू तेरे खिलाब कभाही देगी गुनाहों की बू की वज़ा से हमारी दुआएं मर्दूद हो जाती है अलाह के मकबूल बंदे भी अलाह के हाथ में ऐसे हैं जैसे शिकारी के हाथ में कमान अलाह का दोस्त भी उसकी मर्जी के ताबे होता है अलाह का बंदा और बुजर्ग कौन है बुजर्ग वो नहीं जिसके बाल सफेद हो गए हो बलके बुजर्ग वो है जो अपनी हस्ती को फना कर चुका हो अगर इनसान में खुदी और गुरूर है तो चाहे उसके बाल सफेद हो वो बुजर्ग नहीं अगर उसका बाल बराबर भी अपना वस्फ बाकी है तो वो दुनियादार है अर्श वाला नहीं अला के बंदे जमीन की मानिद है जिस पर हर किसम की नापसंदीदा चीज़े डाली जाती है मगर उसके अंदर से सब के लिए भलाई ही निकलती है ये नुस्खा याद रखो जो शुक्र करने वाले है वो हमेशा सजदे में रहते हैं एक दम Allah क गुर्ब हासिल करने के लिए अदब और खिद्मत को इख्यार करना चाहिए ये बिसमिल्लह रह्मान रहीम रास्ता है और अलाह तक पहुँचाने वाला है ये बिल्कुल सीधा रास्ता है मौत एक पुल है जो दोस्त को दोस्त तक पहुँचा देती है बड़ा इनसान बनना अच्छी बात है और अच्छा इनसान बनना बहुत बड़ी बात है ऐ मुला, तेरी इनायात पर आखे भर आना शुक्र ही का एक अंदाज होता है बुद की हर चीज फानी है जब तक बुद में रूह दाखिल नहीं होती वो मुड़ा है रूही की बड़ुलत ये काइनात चल रही है गौस, कुतुब, अब्दाल मत बन, बन, आजिस बन, मिस्कीन बन माबूत के हुजूर में तेरा कुछ बनना या बनने की तमना रखना तेरी सबसे बड़ी गुस्ताखी है तू कुछ मत बन, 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 किसी दौलत मन को खातिर में मत ला तेरा रब उससे कहीं दौलत मन है तू कोशिश करके गुफटगो का आगाज, यानि शुरुआत तेरी तरफ से ना हुआ करे और तेरा कलाम यानि तेरी बात जवाब बना करे अल्लाह ताला से डर, ताकि फिर तुझे किसी दूसरे का खौफ न रहे जो लोगों की नाराजगी में अल्लाह ताला की रिज़ा का तालिब हो तो लोगों से पहुँचने वाली तकलीफ के सिलसिले में अल्लाह उसके लिए काफी होगा और जो लोगों की नाराजगी में लोगों की रिज़ा का तालिब हो तो अल्लाह ताला इनी लोगों को उसे तकलीफ देने के लिए मुकरर करेगा इश्क ऐसा रास्ता है जो मन्जिल पालेने के बात शुरू होता है इस पर चलने से छाले पाओं पर नहीं दिल पर पड़ते हैं लोगों को माफ करके जो जीत होगी वो इनतिकाम से मुम्किन नहीं फत्ह मक्का के मौके पर इज्तिमाई माफी का एलान इसकी बहतरीन मिसाल है हजरत आली रजी आलाहु आन फर्माते हैं लोग एक ऐसा जमाना भी देखेंगे कि मुम्मिन शख्स को उलाम से भी ज्यादा जरीन समझा जाएगा जो शख्स इरादे का बक्का हो वो दुनिया को अपनी मर्जी के मताबक ढाल सकता है नफसानी कुवत भूग की वज़ा से मिट जाती है ये इनसान की फित्रत है लाहासिल हमेशा ज्यादा महभूब रहा है नर्म तबीयत का मालिक बनने का आवाज घर से होता है या फिर कभी नहीं होता अगर तुम्हें ऐसे आदमी की तलाश है जो तुम्हारी जिन्दगी बदर डाले तो उसे आईने के सामने ढूंडो अगर जिन्दगी की तलखिया परेशानिया आप से आपकी मिठास और नर्मी छीन ले तो समझ लें आप हार गए तौबह के दर्वाज़ा खुला है इससे बड़ी खुशकबरी इस दुनिया में कोई नहीं जो नेमत तुम्हें अल्लाह ने बखशी है उसे गुनाह कर जरिया ना बनाओ हराने वाला दिन चीज़ों को दुरुस्त करने का दूसरा मौका होता है जबान को शिक्वे से रोको उशाली की जिन्दीगी अता होगी इश्वा के अहमत फर्माते है बैने ऐसे भी लोग देखे है कि हर चीज उजड़ जाती है कंगाल हो जाते है लेकिन जबान पर फिर भी यही बात होती है कि अल्लाह जो करता है वो बहतर है और उस पर अल्लाह का शुक्र है जिसने जिन्दीगी में किसी को तकलीफ ना पहुँचाई हो वो कबर में आराम और राहस सोता है मरतबा मकाम और दौलत की खोहिश इन्सानी जिन्दीगी को गुन की तरह खाये जा रही है इतमिनान हालात का नाम नहीं ये रूह की एक हालत का नाम है मुतमेन आदमी ना शिकायत करता है ना तकाजा इन्सान का नसीब उतनी बार बदलता है जितनी बार वो अल्लाह को याद करता है काश इन्सान इस रास से आगाह हो जाए कि उसको वो कुछ अता हुआ है जो शमसो कमर को भी नहीं यानि इल्म, शूओर और शख्सियत हमेशा उस इन्सान के करीब रहो जो तुमें खुश रखे लेकिन तुम्हारे कोशिश का ज्यादा हकतार वो है जो तुम्हारे बगएर खुश नहीं रह पाए लज़ते वक्ती और हंगामी होती है लेकिन खुशिया शादमानिया मस्तकिल होती है लज़तों का जिसम से तालुक होता है और खुशियों का रूह से सूरत बगएर सीरत के ऐसा फूल है जिसमें कार्टे ज्यादा हो और खुश्बू बिलकुल ना हो उसकी सोहबत इख्यार करो जिसे देखना तुम्हें खुश्बू की याद में मसरूफ कर दे जिसकी गुफटगू तुम्हारे इल्म में इजाफा करे और जिसका अमल तुम्हें आखिरत की याद दिलाए जिसकी ताकतवर को उसके जुर्म की सजा नहीं दी जाती तो वो सजा पूरे माश्रे पर तक्सीम हो जाती है सुस्त रफ्तारी से ना डरो एक जगा जब जाने से डरो मुमिन की जिससे दुश्मनी होती है उस पर जल्म नहीं करता जिससे महबबत होती है उसकी खातिर गुनाह नहीं करता और अगर उसके साथ जाती की जाती है तो सब इसे काम लेता है यहां तक कि खुदावंदे आलम उसका इंतिकाम लेता है प्रीबत करने वाले को काम्याबी नहीं मिलती वो आखिरकार इनसानों की नजरों में फरिष्टों की नजरों में बुरा ही बनता है और सबसे बढ़कर के अपने रब की नजर में आप किसी इनसान को खो नहीं सकते जब तक अलाह ना चाहे आपको किसी इनसान के धोके का इल्म नहीं हो सकता जब तक आला हना चाहे जो शुक्र करता है उसको ज्यादा दिया जाता है जो मसख़ले हल करने पर शुक्र करेगा उसके मजीद मसख़ले हल होंगे जो छोटे मसले हल करने पर शुक्र करेगा, उसके बड़े मसले हल होंगे जो पुराने मसले हल होने पर शुक्र करेगा, उसके नए मसले हल होंगे और जो नाशुक्री करता है, यानि शुक्र नहीं करता, अल्ला उससे बेपरवा हो जाता है और उसकी नहमत को जवाल आ जाता है यानि अगर वो मसले हल होने पर शुक्र नहीं करेगा तो मसलों का अंबार लग जाता है अगर रब कहता है कि सच बोलोगे तो रुसवाई से बच चाओगे तो ऐसा ही होगा अगर वो कहता है कि आप पाकीज की रिक्तियार करो तो आप काम्याब होगे तो वो दुरूस्त कहता है ऐसा ही होगा अगर वो कहता है कि जूट اور हराम थालुका także आपको रुसवाई के करीब ले जाएंगे तो ऐसा ही होगा आप जितने हीले बहाने कर ले जो वो कहता है वही होगा सबसे बहतरीन सद्का ये है कि मुसल्मान इल्म की बात सीख कर अपने मुसल्मान भाई को सिखा दे रहम करने से रहमत नाजिल होती है हरकिस किसी को भी उसके गुना की वज़ा से खार मत करो अल्ला वो जात है कि जब हाजात और मुश्किलात के वक मखलोग की हर तरफ से उमीदे तूट जाती है तो उसी की तरफ पना ली जाती है उस शक्स की तरह आमल करो जो जानता है कि उसके बुरे आमाल पर उसकी पकड़ होगी और नेक आमाल की उसे जज़ा मिलेगी आताला के नजदी बहुत बड़ी मंजिलत है दिल कभी माईल होते हैं और कभी उचाट हो जाते हैं लहाजा जब माईल हो उस वक्त उन्हें नफिल और मुस्तहबाद की बचा आवरी पर अमादा करो और जब उचाट हो तो वाजबात को ही काफी समझो लालच उलमा के दिलों में से हिकमत को दूर कर देता है नमाज हर मुत्तकी और परहेजगार शख्स को अल्ला हसे करीब तर कर देती है उस शख्स की क्या कैफियत होगी कि जो दुनिया से भी ठक चुका है और उसके पास आखिरत के लिए भी कुछ नहीं है रोटी का एक तुकड़ा कैसा लगता है इस बात पर मुनहसिर है कि आप भूक लगी है या नहीं करवी हकीकतों में रहते हुए भी हसीन तसवराद पालना इनसानी जहन का वो कमाल है जिसको कोई जवाल नहीं फासले एक वहम है रूहों को गले लगाने के लिए सिर्फ आंकों को बंद करने की जरूरत होती है अगर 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 अन्सान के साथ है और तमाम काईनात मुखालिव हो तब भी जीत और कामियावी उसी इनसान ही की है जिसके गम में, दिल में, याद में, अश्कों में, तनहाईयों में, तकलीफ में, अल्ला है हर मन्जिल का आखिर बेहद मुश्किल होता है और मुश्किल खा कैसी भी हो, कट जाती है भरोसा खुद पर करो, तो ताकत बन जाता है दूसरों पर करो तो कमजोरी बन जाता है कहा तू अश्रफुल मखलुकात कहा ये लज़ते दोपल की तू खीच के वजूद को जुदा करे जो मकाम रूँ का तुझे पता चले करम उसी के पास है जिसके पास गीली आखें है इनसान के अंदर जमीर हुसैन है और नफस यजीद है देख लो बैयत किसकी करनी है सबसे महरबानी से मिलो क्योंके हर शखस अपनी जिन्दगी में किसी जंग में मसरूफ है जो लोग अपनी ताकत और जोर के बलपर लोगों पर हावी होते हैं और अपनी बात मनवा लेते हैं फिक्र ना करें फिर ऐसे लोगों को पुद्रस सबख सिखाती है मुसल्मान कौन है जो तनहाई का मुसल्मान है आप और आपका रब जब आमने सामने हो तो आप मुसल्मान हो जाते हो मौाशरे में मुसलमान होना असान है लेकिन तनहाई का मुसलमान होना मुश्किल है सबसे बड़ी ताकत हुवतِ برداشت है सबसे बड़ा अमल सबर है सबसे बड़ी अबादत खुबूल करना और राजी रहना है और सबसे बड़ा हासिल अल्लाह का फजल है अल्लाह आप पर महरवानिया फरमाए ए लोगों अपने रब के पास सिर्फ मांगने ही आते हो कभी सिर्फ मुलाकात के लिए भी आया करो महबूब हकी की हो तो इश्क का मरतबा इल्म से बहुत बुलंद है कौम बेदार हो तो रात सितारों का मखजन है और सोई पड़ी हो तो दिन भी सूरच का मदफन है मुबारक है वो जो मकान में रहा मकीन बने बगेर बस्ती जली तो इस तरह शाय हुई खबर आतिश जनो के तेल का नुकसान हो गया तु मसाफिर है और निशानिया बाकी रहने वाली है अपने पीछे ऐसा कुछ छोड़ो जो तुम्हारी निशानियों को जिन्दा रखे भागो उस आदमी से जिसकी खामोशी डराऊनी हो और गुफटगो घिनाऊनी हुसने इजहार यानि खुबसूरत इजहार ये है कि बाग जहन की गिरफ्त में आ जाने की बजाए दूसरे शख्स को अपनी गिरफ्त में ले ले हर चीज मजाहिया ही दिखाई देती है जब तक वो किसी दूसरे के साथ हो रही हो किसी दूसरे के गिरने पर खुश मत हो क्या मालूम कल तेरे साथ क्या होगा जो बिचारा खुद को कुछ समझता ही नही उसे क्या फिक्र के दूसरे उसको क्या समझते है इन्सान कभी भी इतना बूरा नहीं हो जाता कि वो कोई नई मन्जिल ना पा सके या कोई नया खौब ना दिख सके तबील खामोशिया कभी भी इकरार नहीं होती या तो वो गिला होती है या फिर इंतजार अकल की बड़ी मुश्किल ये है कि पूरा इल्म मुम्किन नहीं और अधूरा इल्म काफी नहीं आप पर होने वाली तनकीद अगर गलत है तो भी फाइदे मन्द है और तारीफ अगर सही है तो भी हलाक कर देने वाली है दुनिया और दुनिया की चाह जूटा दरिया नकली जाल हुस्न वो चीज है जो दिल को देखना सिखाता है दानिश्वरों का कलाम जब दुरुस्त होता है तो दवा बन जाता है और जब गलत होता है तो दर्द बन जाता है आँखों की बहतात है और देखने वालों का कहत है जालिम लोग अभी तक वो जन्जीरे तलाश ना कर सके जो दिमागों को जकड सके नेकी जहानत के बगएर भी फाइदे मन है लेकिन जहानत नेकी के बगएर खतरनाक है तारीखी शूर ना हो तो जहन में इल्म को तश्कील देना मुश्किल है एहसासे जिम्मेदारी और इनसाफ पसंदी ना हो तो माश्रा मर जाता है और मुड़ों पर कोई कानून नहीं चलता अच्छी सूरत वाले कल से ड़ते हैं और अच्छी सीरत वाले आज से बीमार कौम के अक्सर लोग खुद को हटा कटा समझते हैं आलिमों की भरमार है इल्म गाइब हो चुका है मन्जर बदलते रहते हैं मगर खिड़की एक ही रहनी चाहिए खालिस से खालिस तनहाई में भी दूसरा हमेशा मौजूद रहता है कभी मन की शकल में और कभी तू की सूरत में बंदिगी में एक फखर होता है जो आजजी को दिखावा और बोज नहीं बनने देता जो दिल खुश होने के लिए अल्हा ताल्ह की नाफर्मानी चाहे उस दिल का तूट जाना ही बहतर है फिर वो दिल मेरा हो या आप का कोई फर्क नहीं पड़ता रात कबर ही तो होती है इनसान मुर्दा बनकर लेट जाता है मुकदर हो तो अगला चमकता सूरज देख ले वरना काली चादर ओड़ कर अपने अंदर डूब जाता है जमीन के जिस हिसे पर नमाज के जरीए से अल्हा की याद की जाती है वो हिस्सा जमीन के दूसरे टुकड़ों पर फखर करता है जहालत कड़वी लगने लगे बस यहीं इल्म का जाइका है जहां शूर की कमी होगी वहां उस कमी से फाइदा उठाने वाला भी होगा और उस कमी की निशान देही करने वाला भी आप अपने लग की सरपरस्ती में है लोगों की इतनी हैसियत नहीं कि आपका कुछ बिगाड सके किसी शख्स को उस वक्त तक यजीद नहीं कह सकते जब तक आप इमाम ना बनो वो लोग जूटे हैं जो यजीद तो ढून लेते हैं मगर हुसेन बनने को तयार नहीं खुबसूरत चीज़ को बसूरत बना देना किसी भी तला जाइज नहीं उस आदमी की सोहबस से बचो जिसकी राए कमजोर और काम बुरे हो यूँकि आदमी को उसके साथ ही कितना समझा जाता है दुनिया में सबसे बड़ा इनसाफ ये है कि जो गुनाह की तलाश में नकला उसे ये गुनाह दे देती है और जो फजल के तलाश में नकला उसको ये फजल देamiliarती है रूहानियत अलाह ञालाह के फैसलों को मन्जूर करना कुबूल करना है अपने फैसले मुन्जूर करवाना नहीं अकल का एहतराम ये हैं कि अकल से सवालात किये जाएं हर उस काम से दूर रहो जो चोरी छिपे किया जा सकता हो मगर सब के सामने ऐलानिया करने में शर्म का सामना करना पड़े आप पर लाजिम है कि आपस में मेल मिलाप रखना और दूसरों की मदद करना और खबरदार एक दूसरे की तरफ पीट फेरने और तालुका तोड़ने से परहिस करना दूसरों को बुराईयों से रोको और खुद भी रुके रहो इसलिए तुम्हें बुराईयों से रोकने का हुक्म पहले है और दूसरों को रोकने का बाद में है जिसकी नियक बुरी होगी वो अपनी आर्जों को हासिल करने से महरूम रहेगा देखो ख्याल रखो तुम्हारे घर वाले तुम्हारे हातों बदबख्त और दुखी ना हो एहल बैन की सीरत पर चलो और उनके नक्षे कदम की पैर भी करो वो तुम्हें हिदायत से बाहर नहीं होने देंगे जहां तक बन पड़े एबो को छुपाओ अपने भी और दूसरों के भी किसी पर गुनाह कायब लगाने में जल्दी ना करो शायद उसको मौाफ कर दिया गया हो इल्म नफस को जिन्दा अकल को ज्यादा और जहालत को खत्म कर देता है जो लोग तुम से कम हैसियत के हैं उन्ही को ज्यादा देखा करो क्योंकि ये तुम्हारे लिए शुक्र का एक रास्ता है किसी दोस्ट से तालुकात तोड़ना चाहो तो अपने दिल में इतनी जगा रहने दो कि अगर उसका रवया बदले तो उसके लिए गुनजाईश हो जो शखस अपने नफस को सवारने की बजाए और चीजों में पढ़ जाता है वो हलाकतों में भसा रहता है और शेतान उसे गुम्राही में खीच कर ले जाते है आदमी का दुनिया में जल्म करना आखिरत में उसकी बदबख्ती और नाकामी की निशानी है अपने नफस को तक्वा और पाकदामनी के जरीए से कामिल करो और अपने मरीजों का सद्गे के जरीए से इलाज करो तेरा नफस तुछ से वही काम करवाएगा जिसकी तुने उसे आदत डाल दी है जो तालीम की तल्खियों और करवाहट को बरदाश नहीं कर पाता वो जहालत की जिल्लत में बाकी रहता है खत्म हो जाने वाली चीजों में अपने आप को मश्गूल रखना वक्त का जाए करना है एक अच्छी रूह और महरबान दिल को उन लोगों के दर्मियान रहने से ज्यादा कोई चीज तकलीफ नहीं देती जो उसे समझ नहीं सकते दलील सही भी हो तब भी एक अच्छे इजहार की जरूरत मन्द होती है भागना नहीं चाहिए ना जंग की तरफ ना जंग से जाती फाइदे का तसवर लालज या खत्रे की वज़ा से उभरता है हुआ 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 है